Hello guys, hello all of you. हम आपको NCERT CLASS 11 की आईपी करा रहे हैं। हमारा आईपी और कंप्यूटर साइंस दोनों साथ साथ चल रहा है। तो आईपी का हमारा फोर्थ चैप्टर चल रहा था, Working With Lists And Dictionaries, ठीक है। इसके टू वीडियो पहले अपलोड किए जा चुके हैं, दो पार्ट पहले अपलोड किए जा चुके हैं। अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। तो ये सब पोर्शन हमारा कंप्लीट हो गया है, रिपीटिशन, मेंबरशिप और आ, ये आपके स्लाइसिंग क्या होती है ये भी हम कर चुके हैं। और ये पार्ट भी हमारा कंप्लीट हो गया है। List, method and built in function हम देख रहे थे, जिनमें ये हम कर चुके हैं। और आपका लास्ट में चल रहा था पॉप चल रहा था, जिसके बाद ये अचानक से वीडियो बंद हो गया था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पॉप तक हम कर चुके थे, आज हम रिवर्स करने वाले हैं, ठीक है। आ, ये फंक्शन हमारे चल रहे थे बिल्ट इन फंक्शन। तो रिवर्स देख लीजिए, रिवर्स में क्या होते हैं, क्या होता है। Reverse the order of element in the given list. दो जो आपके पास लिस्ट दी गई है, ठीक है, जो भी लिस्ट आपको दी गई है उन एलिमेंट में आप रिवर्स कर सकते हैं लिस्ट के एलिमेंट। रिवर्स द ऑर्डर, उनका ऑर्डर आप रिवर्स कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं कैसे कर सकते हैं आप इन्हें। लिस्ट, जैसे यहाँ पे एक लिस्ट बनी हुई है, ठीक है, लिस्ट वन है जिसमें एलिमेंट कुछ पड़े हैं thirty four, sixty six, twelve, eighty nine, twenty eight और नाइन्टी नाइन, ठीक है, ये कुछ एलिमेंट है। लिस्ट वन डॉट रिवर्स और ये आपने ब्रैकेट लगाया, ठीक है। लिस्ट वन को हमने प्रिंट कराया तो कैसे प्रिंट हुई, नाइन्टी वन लास्ट में था पर यहाँ रिवर्स होने पर नाइन्टी वन पहले आ गया, ठीक है। फिर आपका यहाँ पे सेकंड नंबर पे ट्वेंटी एट था, ट्वेंटी नंबर ये लास्ट सेकंड था, यहाँ पे फर्स्ट में आ गया, इधर सेकंड नंबर पे आ गया। लास्ट थर्टी, लास्ट यहाँ पे ये था नाइन्टी, एटी नाइन, तो यहाँ पे ये मतलब पूरी जो लिस्ट आपकी थी वो उल्टी प्रिंट हो गई, रिवर्स हो गई, ठीक है। आपकी नाइन्टी नाइन से लेके इस तरह से इस ऑर्डर में आपकी लिस्ट जो है वो प्रिंट हो गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिस्ट वन। अब यहाँ पे tiger, zebra, lion, cat, elephant और डॉग, ठीक है, यहाँ लिस्ट में आपको ये दिए गए हैं, ये करेक्टर जो एनिमल्स के नाम दिए गए हैं, इनको आपको रिवर्स कराना है। तो लिस्ट वन डॉट रिवर्स करके आपने जैसे ही पैरेंथेसिस लगाया, लिस्ट वन को आपने प्रिंट कराया तो क्या हो गया, डॉग लास्ट था पर डॉग क्या है आपका फर्स्ट हो गया, फिर आपका एलिफेंट, फिर कैट, उसके बाद लॉयन, उसके बाद जेब्रा और फिर टाइगर, ठीक है। पूरी लिस्ट जो आपकी थी वो रिवर्स ऑर्डर में हो गई। अब नेक्स्ट है शॉर्ट। शॉर्ट में क्या करते हैं, शॉर्टिंग करते हैं। Sort the element of given list in place, ठीक है, जो आपको दी हुई लिस्ट है उसके एलिमेंट को शॉर्ट करना। जैसे कि लिस्ट वन में आपके tiger, zebra, lion, cat, elephant और डॉग दिया गया है, ठीक है। जब आप इसे रिवर्स करेंगे तो लिस्ट वन डॉट रिवर्स और पैरेंथेसिस लगाएँगे, आप ब्रैकेट लगाएँगे। लिस्ट वन को आप जब प्रिंट कराएँगे तो क्या होगा, आपकी यहाँ पे कैट पहले आ गई, फिर आपका डॉग आया, फिर एलिफेंट, फिर लॉयन, फिर टाइगर और फिर जेब्रा, ठीक है। तो ये किस तरह सॉर्ट हुए आपके, अल्फाबेटिकली ये शॉर्ट हो गए, क्योंकि सी पहले आएगा तो सी से स्टार्ट होने वाला हमारा कैट था, ठीक है, तो कैट पहले आ गया, फिर सी के बाद डी आता है तो डी डी से स्टार्ट होने वाला हमारा डॉग था तो डॉग आ गया आपका, ठीक है। फिर डी के बाद ई आता है तो एलिफेंट आ गया, ई के बाद एल आएगा तो लॉयन आ गया, इसी तरह से फिर टाइगर और फिर जेब्रा, लास्ट में आपका जेब्रा आ गया, ठीक है। तो ये अल्फाबेट के जैसे डिक्शनरी में होते हैं उस तरह से यहाँ पे इन्होंने दे दिए। दूसरा हम देख सकते हैं लिस्ट वन में ही thirty four, sixty six, twelve, eighty nine और ट्वेंटी एट, नाइन्टी नाइन दिया गया है, ठीक है। List one dot sort, list one को आप शॉर्ट करा रहे हैं, फिर ब्रैकेट के अंदर आपने लिखा रिवर्स इक्वल टू ट्रू। अब इसका क्या मतलब हुआ कि आप लिस्ट को तो शॉर्ट करा रहे हैं, फिर रिवर्स इक्वल टू ट्रू कर आपने लगाया, कंडीशन लगाई, क्या मतलब हुआ, लिस्ट वन को जो आपने प्रिंट कराया तो 99 लास्ट में था, 99 आ गया, ठीक है। उसके बाद में क्या हुआ, आपका 89 आया, तो 89 कहाँ पर है, ठीक है, 89 इस लिस्ट में कहीं पे आपको दिखाई दे रहा है, ये आपका 89 हो गया, ठीक है। फिर 66, 66 आया, फिर आपका 34, 28 और 12, ठीक है। तो ये पूरी लिस्ट आपकी रिवर्स भी हुई और शॉर्ट भी हो गई, ठीक है, रिवर्स भी हुई और शॉर्ट, क्योंकि ये जो शॉर्ट आप कर रहे हैं वो रिवर्स भी हो रही है, ट्रू हो रही है, ठीक है। तो ये लिस्ट में आपने ये कंडीशन में आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर शॉर्टेड, देखिए अभी तो हमने शॉर्ट देखा था, अब सॉर्टेड, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ पे हमने शॉर्ट देखा था, अब यहाँ पे आपका दिया है सॉर्टेड, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ, इट टेक अ लिस्ट, यहाँ पे एक लिस्ट आप लेंगे as parameter and creates a new list, ठीक है, एक लिस्ट लेंगे पैरामीटर, उसका आप क्रिएट करेंगे एक न्यू लिस्ट को, consisting of the same element but arranged in ascending order, ठीक है, सेम एलिमेंट होंगे लेकिन आप उसे अरेंज करेंगे असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। तो देख लेते हैं एग्जांपल। लिस्ट वन यहाँ पे दी गई है, लिस्ट वन में आपके thirty two, forty five, eleven, sixty seven, eighty five और फिफ्टी सिक्स एक लिस्ट है, पर ये किसी भी तरह से अरेंज नहीं है, अनअरेंज्ड आपकी लिस्ट है, ठीक है। अब आपने इसे क्या करना है, अरेंज करना है। तो लिस्ट टू, अब दूसरी लिस्ट दी गई है लिस्ट टू नाम की, शॉर्टेड इक्वल शॉर्टेड और ब्रैकेट के अंदर लिस्ट वन, लिस्ट वन को क्या कर दे, वो शॉर्ट कर दे, ठीक है। लिस्ट वन के अंदर लिस्ट टू के अंदर लिस्ट वन के एलिमेंट को शॉर्ट करा के हम सेव करा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद लिस्ट वन को यहाँ पे प्रिंट कराया, तो क्या प्रिंट हुआ शॉर्टेड होने के बाद, thirty two, forty five, eleven, sixty seven, फिर एट्टी फाइव और ये ऐसे कैसे प्रिंट हो गए, क्योंकि ये पहले, पहली लिस्ट हम प्रिंट करा रहे हैं जो सॉर्टेड नहीं थी, ठीक है, उसे प्रिंट कराया। फिर शॉर्ट होने के बाद ये लिस्ट किसमें स्टोर हुई थी, लिस्ट टू में, ठीक है। तो अब लिस्ट टू को जब आप प्रिंट कराएँगे, लिस्ट टू को हम प्रिंट कर करा दीजिए, तो eleven, thirty two, forty five, fifty six, sixty seven और एट्टी फाइव, ठीक है, ये आपकी अरेंज हो गई, सॉर्टेड हो गई, ठीक है। तो शॉर्ट होकर ये असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट होकर आपको मिल गई। अब मिनी, मैक्स और सम का क्या मतलब होता है, ठीक है, ये तीन फंक्शन और देख लीजिए, मिनी, मैक्स और सम, ठीक है। तो मिनी का मतलब होता है रिटर्न मिनिमम या smallest element of the list, list का सबसे छोटा एलिमेंट, ठीक है, लिस्ट का सबसे छोटा एलिमेंट जो है उसे रिटर्न कर दे। तो list one equal to thirty four, twelve, sixty three, thirty nine, ninety two और फोर्टी फोर, ये लिस्ट है। आप कह रहे हैं मिन लिस्ट वन, ब्रैकेट में लिस्ट वन लिखा, लिस्ट वन में हम मिनिमम करवा रहे हैं। तो इस वाली जो लिस्ट आपको दी गई सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है इस लिस्ट में, इस लिस्ट में सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, तो सबसे छोटा इसमें ट्वेल्व है। तो इसने आ, मिनी सबसे आ, जो मिनिमम एलिमेंट था वो यहाँ पे ट्वेल्व को इसने प्रिंट कर दिया। अब मैक्स, मैक्स में जो सबसे बड़ा एलिमेंट है, ठीक है, रिटर्न मैक्सिमम या लार्जेस्ट नंबर, यहाँ पे या तो मैक्सिमम हम रिटर्न करा रहे हैं या फिर लार्जर एलिमेंट को हम प्रिंट करा रहे हैं। मैक्स में मैक्स लगाएँगे लिस्ट वन, लिस्ट वन का में जो सबसे बड़ा एलिमेंट है उसे प्रिंट कर दे, तो लिस्ट वन के अंदर सबसे बड़ा क्या है, 92, तो इसने यहाँ पे इसने 92 को प्रिंट कर दिया, ठीक है। अब सब क्या, सम क्या काम करेगा, सम सारे एलिमेंट को सम करके रिटर्न करेगा, ठीक है। Sum return sum of the element of list, list के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं उनका सम रिटर्न हो जाए, ठीक है। तो सम कैसे रिटर्न होगा, सम आप लगाएँगे, सम फंक्शन लगाएँगे, लिस्ट ब्रैकेट के अंदर आप लिस्ट वन लिखेंगे जिसका अभी आप सम कराना चाहते हैं, ठीक है। हमारे पास लिस्ट वन है तो इसका हमें सम कराना है, तो हम इसका सम कराएँगे, तो सम होके आप यहाँ पे आपका टोटल सम आपको मिल जाएगा, प्रिंट हो जाएगा सम, ठीक है। तो ये लिस्ट में आई होप ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका लिस्ट मैनिपुलेशन। नेक्स्ट आपका यहाँ पे टॉपिक है लिस्ट मैनिपुलेशन का, ठीक है। लिस्ट को देख लेते हैं। इन दिस चैप्टर, इस चैप्टर के अंदर we have learn to create a list. हम यहाँ पे एक लिस्ट को क्रिएट करना, करने के लिए सीख रहे हैं। A list and different way to manipulate list, और अलग अलग तरीके से हम लिस्ट को कैसे मैनिपुलेट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें हम ये सीखने की कोशिश कर रहे हैं। इन द फॉलोइंग प्रोग्राम, इस प्रोग्राम में we will apply to various list manipulation method. इसमें बहुत सारे अलग अलग हम मेथड्स का इस्तेमाल करेंगे जिसके थ्रू हम लिस्ट मैनिपुलेशन कर सकें। तो यहाँ पे एक प्रोग्राम दिया गया है, इसको देख लेते हैं। Write a program to follow user जो एक प्रोग्राम जो है अलाउ कर रहा है यूजर को to perform any those list operation given in menu. ठीक है, क्या मतलब हुआ, एक प्रोग्राम जो है, एक प्रोग्राम ऐसा राइट करिए जो कि यूजर को ये अलाउ करे, परमिशन दे कि वो परफॉर्म कर सके any those list operations given in the menu. ठीक है, मेन्यू में जो भी दिए गए हैं। तो दिस मेन्यू क्या है आपका, पहले दिया है अपेंड द एन एलिमेंट, एक एलिमेंट को अपेंड करने के लिए। दूसरा है आप इंसर्ट कर सकते हैं एक एलिमेंट को, ठीक है, इंसर्ट एन एलिमेंट। थर्ड है आपका append a list to the given list, list के अंदर एक लिस्ट को आप अपेंड कर सकते हैं। मॉडिफाई एन एग्जिस्टिंग एलिमेंट, जो पहले से मौजूद एलिमेंट है उसे आप मॉडिफाई कर सकते हैं। डिलीट एन एग्जिस्टिंग एलिमेंट, जो पहले से मौजूद एलिमेंट है उसे डिलीट कर सकते हैं from the position. Delete the existing element with given value, ठीक है, एक एली, ऐसे एलिमेंट को आप डिलीट कर सकते हैं जो कि जिसमें वैल्यू दी हुई है। सॉर्ट द लिस्ट, आप लिस्ट को सॉर्ट कर सकते हैं सेवन्थ नंबर पे असेंडिंग ऑर्डर में। एट्थ आपको दिया गया है sort a list in descending order, descending order में आप लिस्ट को सॉर्ट कर सकते हैं। Ninth is display the list, और फिर आपको जो लिस्ट आपकी है उसे आप डिस्प्ले करा लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे एक प्रोग्राम लिखा हुआ है जो कि ये नाइन कंडीशन को फॉलो किया है इस प्रोग्राम ने। Menu driven program to do various list operations, ठीक है, ये, ये आपका प्रोग्राम है जिसमें कि माई लिस्ट, माई लिस्ट नाम की एक लिस्ट बनाई गई है। इसमें माई लिस्ट नाम के इक्वल टू ब्रैकेट के अंदर 22, 4, 16, 38 और 13 पड़ा हुआ है। My list having five element, जो माई लिस्ट नाम की लिस्ट है इसमें पाँच एलिमेंट पड़े हुए हैं जिनकी चॉइस क्या है, चॉइस इनकी जीरो है, ठीक है, कोई चॉइस नहीं है। For attempt in range three, for condition लगाई गई है, अटेम्प्ट जिसकी रेंज थ्री हो प्रिंट कर दे, अटेम्प्ट नंबर और आप ये प्रिंट करा रहे हैं, ठीक है, अटेम्प्ट को प्रिंट करा रहे हैं। फिर यहाँ पे प्रिंट हो जाए, क्या प्रिंट होगा, द लिस्ट माई लिस्ट, जो द लिस्ट है, जो माई लिस्ट नाम की एक लिस्ट है, has a following element my list, my list के जो भी एलिमेंट उन्हें फॉलो करे, प्रिंट न्यू लाइन करके, ठीक है, बैक स्लैश एन का मतलब न्यू लाइन है। लिस्ट ऑपरेशंस इनको प्रिंट कर दे, फिर प्रिंट वन, फिर दूसरा प्रिंट करवाना है हमें अपेंड द एलिमेंट, ठीक है, वन को अपेंड कर रहे हैं, one dot append the element, फिर उसके बाद में लिस्ट प्रिंट करा रहे हैं। यहाँ पे two dot insert an element at the desired position, desired position पे एक एलिमेंट को इंसर्ट कराने की कोशिश कर रहे हैं। थर्ड में append a list to given list, list के अंदर लिस्ट को अपेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। नेक्स्ट है modify, modify the existing element, जो पहले से एलिमेंट उन्हें हम क्या करेंगे, मॉडिफाई करेंगे। फिफ्थ में क्या कर रहे हैं, delete the existing element by its position, इसकी पोजीशन में जो एग्जिस्टिंग एलिमेंट उन्हें डिलीट करेंगे। फिर सिक्स में delete an existing element by value, ठीक है, वैल्यू के द्वारा इनको हम तो, और फिर उसके बाद सेवन्थ स्टेप पे क्या है, शॉर्ट द लिस्ट, ये सारी हमारी कंडीशन थी। Sort the list in the ascending order, ascending order में हम लिस्ट को शॉर्ट करेंगे। फिर एट्थ में क्या प्रिंट करा रहे हैं, sort the list in descending order, ठीक है। नाइन्थ में डिस्प्ले द लिस्ट, लास्ट में हम पूरी लिस्ट को क्या करेंगे, डिस्प्ले करा देंगे। चॉइस, आप देखिए यहाँ से choice equal to integer type की ले रहे हैं हम, डेटा टाइप इंटीजर ले रहे हैं। इनपुट, इनपुट कर रहे हैं इंटर योर चॉइस, आप वन से लेके नाइन तक अपनी कोई भी चॉइस डाल सकते हैं, ठीक है। ये कह रहे हैं कि जो यूजर है वन से लेके नाइन तक अपनी कोई भी चॉइस डाल सकता है। अपेंड एलिमेंट, अपेंड एलिमेंट के अंदर if choice equal to equal to one, ठीक है, अगर जो चॉइस यूजर ने डाली है वो equal to equal to one होती है तो element equal to eval input enter the element to be append, तो जो इंटर कर दे उस एलिमेंट को जिसे वो अपेंड कराना चाहते हैं, my list dot append element, my list में डॉट अपेंड, अपेंड फंक्शन का इस्तेमाल करते हुए एलिमेंट को अपेंड हो जाएँगे। प्रिंट, प्रिंट में क्या होगा, the element has been appended, ठीक है, मैसेज आ जाएगा कि जो एलिमेंट है वो अपेंडेड हो चुका है और नया लाइन में वो आपका कर्सर जो है न्यू लाइन में पहुँच जाएगा। ये बैक स्लैश एंड न्यू लाइन के लिए है। फिर नेक्स्ट में क्या कर रहे हैं आप, इंसर्ट करा रहे हैं एक एलिमेंट को डिजायर्ड पोजीशन, जिस पोजीशन पे आप एक एलिमेंट को इंटर कराना चाहते हैं, इंसर्ट कराना चाहते हैं, तो एल्स if हमने कंडीशन लगाई choice equal to equal to two, अगर चॉइस टू होती है, ठीक है, कॉलन लगाया, element equal to eval input enter the element to be inserted, एक यूजर से इंसर्ट कराने के लिए एलिमेंट को आपने इंटर करा लिया। Pos equal to int, int type का डेटा टाइप लिया हमने, इनपुट करवाया, इंटर द पोजीशन, पोजीशन को इनपुट कराया, my list dot insert pos dot element, ठीक है, प्रिंट करा दे, क्या प्रिंट होगा, the element has been inserted, कि जो एलिमेंट है वो इंसर्ट हो चुका है, वहाँ आपको मैसेज मिल जाएगा। फिर next append a list, given list, दी हुई लिस्ट के अंदर आप लिस्ट को कैसे अपेंड करा रहे हैं, तो एल्स if, else if use करेंगे, choice equal to equal to zero, अगर choice, sorry choice equal to equal to three, अगर आप थर्ड चॉइस डालते हैं तब क्या होगा, new list equal to eval input enter the list to be appended, एक लिस्ट इंटर कराएँगे आप, इनपुट कराएँगे यूजर से, my list dot extend new list, जो आपकी जो लिस्ट माई लिस्ट नाम की जो लिस्ट है वो न्यू लिस्ट में एक्सटेंड हो जाएगी, ठीक है, एक्सटेंड हो जाएगी न्यू लिस्ट में। प्रिंट क्या होगा, द लिस्ट है, जो लिस्ट आपकी है हैज बीन अपेंडेड, मैसेज आ जाएगा जो लिस्ट आपकी थी वो क्या है, अपेंडेड हो चुकी है। इसी तरह जब आप मॉडिफाई अगर आप कराना चाहते हैं, जो आपकी पहले से बनी हुई लिस्ट है उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, else if equal to equal, आप एल्स if के अंदर चॉइस डालेंगे इक्वल टू इक्वल टू फोर, ठीक है। जैसे ही आप फोर डालते हैं तब क्या होगा, आई इक्वल टू इंट, आपने इंट टाइप का डेटा टाइप लिया, इनपुट कराया, enter the position of the element to be modified, ठीक है, मॉडिफाइड एलिमेंट को आपने इंटर करा लिया। इफ आई, जो आप आई जो है वो लेस देन लेंथ, जो लेंथ है उससे लेस देन हो माई लिस्ट, माई लिस्ट में, तो new element equal to avail input, नया एलिमेंट जो है वो इनपुट हो जाए, इंटर द न्यू एलिमेंट, नया एलिमेंट इंटर हो जाए अगर ऐसा है तो, ठीक है। अगर आई की वैल्यू कम है लेंथ से तो नया एलिमेंट इंटर हो जाए। Old element equal to my list, my list के अंदर जो ओल्ड एलिमेंट है वो आई के अंदर आ जाए, ठीक है, ओल्ड एलिमेंट की जगह में ये नया आ जाए। माई लिस्ट, माई लिस्ट के अंदर जो आई है, आई नाम की जो हमने बनाई new list equal to new element, उसमें नया एलिमेंट आ जाएगा। प्रिंट क्या हो जाएगा, द एलिमेंट, ओल्ड एलिमेंट, जो ओल्ड पुराना एलिमेंट था हैज बीन मॉडिफाइड, जो पुराना पहले से पड़ा हुआ एलिमेंट था उसमें मॉडिफिकेशन हो गया, उसकी जगह नया आ गया, ठीक है। एल्स अगर ऐसा नहीं है तब क्या हो, print position of the element is more than length of list, अगर ऐसा नहीं होगा तो बता देगा कि लिस्ट जो है वो बड़ी है, ठीक है। इस वाली कंडीशन, ये कंडीशन जो है फुलफिल नहीं हो रही क्योंकि लिस्ट बड़ी है, तो ये वाला आपका मैसेज आज प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। फिर क्या होगा, delete the existing element by the position, position जो एलिमेंट है वो डिलीट हो जाए, ठीक है। Else if choice equal to equal to five, अगर चॉइस फाइव होगी तो क्या होगा, आई इक्वल टू इंट, फिर इनपुट करा रहे हैं यूजर से, enter the position of the element to be deleted, किस पोजीशन को आप डिलीट करना चाहते हैं। If I less than length, अगर आई जो है वो लेस देन है, कम है लेंथ से, लेंथ से माई लिस्ट, माई लिस्ट की लेंथ से, तो element equal to my list dot pop I, तो ये क्या हो जाए, एलिमेंट पॉप हो जाए। पॉप का मतलब समझते हैं ना, बाहर आ जाए, निकाल लिया जाए। Print the element, element has been deleted, और बता दें जो एलिमेंट है वो डिलीट हो गया है। अगर ऐसा नहीं है तो फिर क्या आप करेंगे, एल्स प्रिंट न्यू लाइन करेंगे, position of the element is more than length of list. कह रहे हैं कि अगर ऐसा नहीं हो तो बता दें कि जो लेंथ है लिस्ट की वो पहले से ऑलरेडी बड़ी है, ठीक है। तो ये वाली कंडीशन भी अप्लाई नहीं होगी। अब हम डिलीट कराना चाहते हैं एग्जिस्टिंग एलिमेंट को, एलिमेंट की वैल्यू को, एलिमेंट को नहीं करा रहे हैं, वैल्यू को करा रहे हैं उसकी, ठीक है। तो else if choice equal to equal to six, अगर चॉइस सिक्स होती है तो element equal to int, integer type का हम डेटा टाइप ले रहे हैं, इनपुट करा रहे हैं यूजर से, न्यू लाइन करके enter the element to be deleted, enter करें वो एलिमेंट जिसे वो उसे डिलीट करना है। इफ एलिमेंट जो इन माई लिस्ट, अगर एलिमेंट मेरी लिस्ट माई लिस्ट नाम की जो लिस्ट बनी हुई है अगर उसमें एलिमेंट है तो my list dot remove element, ठीक है। तो क्या हो जाए, माई लिस्ट के अंदर जो वो एलिमेंट है वो डिलीट हो जाए। प्रिंट क्या करेंगे, प्रिंट न्यू लाइन करके द एलिमेंट डिलीट, जो एलिमेंट है, एलिमेंट जो element has been deleted, message आ जाए कि एलिमेंट जो था वो डिलीट हो गया है। अगर ऐसा नहीं है तो आप एल्स कंडीशन लगाएंगे, प्रिंट न्यू लाइन करके element, element is not present in the list. अगर लिस्ट में आपने कोई ऐसा एलिमेंट डाल दिया जो लिस्ट में है ही नहीं तो वो क्या डिलीट करेगा, तो मैसेज आ जाएगा वो जिसे आप डिलीट करना चाहते हैं वो आपकी लिस्ट में नहीं है, ठीक है। फिर नेक्स्ट कंडीशन क्या थी, लिस्ट इज सॉर्टेड ऑर्डर। अब लिस्ट को आपको शॉर्ट कराना है, ठीक है। Else if choice equal to equal seven, अगर आप सेवन चॉइस डालते हैं तब क्या होगा, माई लिस्ट डॉट शॉर्ट, जो आपकी माई लिस्ट नाम की लिस्ट है वो शॉर्ट हो जाए, ठीक है। फिर प्रिंट कर दे न्यू लाइन में the list has been sorted, ठीक है। आपको मैसेज आ जाएगा जो आपकी लिस्ट है वो शॉर्ट हो चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, लिस्ट इन रिवर्स ऑर्डर। अब आपको शॉर्ट लिस्ट तो करनी है पर किस किस ऑर्डर में करनी है, रिवर्स ऑर्डर में। लिस्ट को शॉर्ट तो यहाँ भी करना है, ऊपर भी किया था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमें रिवर्स ऑर्डर भी करना है, तो हमें क्या करना होगा, एल्स इफ कंडीशन लगाएंगे, choice equal to equal to eight, अगर चॉइस जो है आपकी एट्थ होती है तो my list dot sort reverse equal to true, हमने देखा दिया ना ये रिवर्स इक्वल टू ट्रू वाला ऊपर फंक्शन, ठीक है। तब क्या होगा, प्रिंट न्यू लाइन करके the list back slash N का मतलब न्यू लाइन होता है, ठीक है, समझ लीजिए। The list has been sorted in reverse order, और आपको मैसेज मिल जाएगा जो आपकी लिस्ट थी वो रिवर्स ऑर्डर में शॉर्ट हो चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट आपका कंडीशन थी, लास्ट कंडीशन थी डिस्प्ले द लिस्ट, लिस्ट को डिस्प्ले कराने की। तो एल्स एफ चॉइस नाइन, अगर चॉइस नाइन यूजर चूज करता है तो प्रिंट न्यू लाइन करके enter the list my list, my list को इंटर करें। एल्स अगर ऐसा नहीं है तब क्या हो, चॉइस इज नॉट वैलिड। अगर ऐसा नहीं हो कुछ और यूजर ने डाल दिया तो फिर क्या होगा, ये चॉइस आपकी वैलिड नहीं है, ऐसा मैसेज आ जाएगा, ठीक है। अब ये पूरे प्रोग्राम का आउटपुट आप देख लीजिए। पहली कंडीशन में हमने क्या किया था, the list my list has been follow, the element follow किए थे twenty two, four, sixteen, thirty eight और थर्टीन, ठीक है। अटेम्प्ट नंबर वन, नंबर वन में क्या हुआ था, ये लिस्ट ऑपरेशन आ गया था हमारा, ठीक है।
फिर पहली कंडीशन थी अपेंड द लिस्ट, लिस्ट को अपेंड करा रहे हैं तो अपेंड लिस्ट आ जाएगा मैसेज आउटपुट में। फिर सेकंड में insert the element at the desired position, insert करा लिया तो इंसर्ट नाम का मैसेज आ गया, ठीक है। फिर अपेंड करा लिया तो append the list given list, ये मैसेज आपका आ जाएगा कि अपेंड हो चुकी है आपकी लिस्ट। मॉडिफाई करा लिया तो मॉडिफाई नाम का मैसेज आ जाएगा। डिलीट करा दिया डिलीट का मैसेज आ जाएगा। एग्जिस्टिंग लिस्ट को की वैल्यू को अगर डिलीट कराया तो उसका मैसेज आ जाएगा सेवन्थ में। सेवन्थ में क्या होगा, शॉर्ट द लिस्ट, जब आप असेंडिंग ऑर्डर में लिस्ट को शॉर्ट करा चुके हैं तो शॉर्टिंग का मैसेज आ जाएगा। फिर एट्थ में क्या होगा, शॉर्ट द, आपने शॉर्ट तो कराई लिस्ट को डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो डिसेंडिंग ऑर्डर की शॉर्टिंग का मैसेज आएगा। फिर लास्ट में आप पूरी लिस्ट को डिस्प्ले करा रहे हैं, डिस्प्ले का मैसेज आ जाएगा, ठीक है। Enter your choice, your choice पे जीरो से लेकर टेन तक यहाँ चॉइस हमारी चल रही थी, ठीक है। तो द लिस्ट जीरो वन से लेकर नाइन तक चॉइस थी, लेकिन यहाँ पे वन से लेकर टेन दिया है, ठीक है। The list has been sorted the reverse order, जब लिस्ट जो है आपकी शॉर्ट हो जाएगी रिवर्स ऑर्डर में तब क्या होगा, ठीक है। The list my list has been followed element, जो माई लिस्ट नाम की जो लिस्ट में एलिमेंट है वो क्या है, thirty eight, twenty two, sixteen, thirteen और फोर, रिवर्स हो गई, उल्टी हो गई लिस्ट, ठीक है। यहाँ पे रिवर्स करा दी लिस्ट को। फिर अटेम्प्ट टू में list operation, append the list, ठीक है। फिर ये सारे मैसेज आएंगे, append the list, insert the element desired position, append the list to the given list, modify list का मैसेज आएगा, डिलीट का आएगा, डिलीट वैल्यू आप कर रहे हैं उसका आएगा। फिर सेवन्थ में शॉर्ट कर रहे हैं असेंडिंग ऑर्डर में, एट्थ में आप शॉर्ट तो कर रहे हैं बट डिसेंडिंग ऑर्डर में फिर डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। फाइव चॉइस में क्या आ जाएगा, इंटर द चॉइस, जैसे आपने फाइव डाली तो क्या आएगा, enter the position of the element deleted, जो भी टू बी डिलीटेड, टू को आप डिलीट कर रहे हैं तो एलिमेंट सिक्सटीन आपका डिलीट हो जाएगा, ठीक है। सेकंड को आप डिलीट, टू को डिलीट करेंगे तो क्या होगा, सिक्सटीन एलिमेंट डिलीट हो जाएगा, ठीक है। आप चेक कर लीजिएगा। अब देखिए न्यू लिस्ट आपको पता चल गई, जो आपका सिक्सटीन एलिमेंट था वो डिलीट हो चुका है, ठीक है। तो सिक्सटीन एलिमेंट किस पोजीशन में था लिस्ट में देख लीजिए आप, ये ये जीरो पे है, इंडेक्स जीरो वन और टू, तो हम टू को प्रिंट करा रहे हैं, टू पोजीशन में हमारा सिक्सटीन था, सिक्सटीन आपको प्रिंट होके मिल गया और जो आपकी शॉर्ट बाकी लिस्ट थी वो प्रिंट हो गई, ठीक है। फिर इसी तरह से इन सबका आउटपुट है। थर्ड में अगर आप कर रहे हैं लिस्ट ऑपरेशन थर्ड में परफॉर्म कर रहे हैं तो पहले तो अपेंड लिस्ट कर रहे हैं, इंसर्ट एलिमेंट को इंसर्ट करा रहे हैं, थर्ड में अपेंड कर रहे हैं या फिर मॉडिफाई कर रहे हैं फोर्थ में, ठीक है। फिफ्थ में आप पोजीशन लिस्ट की एग्जिस्टिंग लिस्ट की पोजीशन को डिलीट कर रहे हैं या फिर वैल्यू को डिलीट कर रहे हैं सिक्स में, शॉर्ट कर रहे हैं असेंडिंग ऑर्डर में, एट्थ में डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर रहे हैं या फिर मैसेज या फिर डिस्प्ले द लिस्ट करा रहे हैं। तो इंटर योर चॉइस, आप वन से लेकर नाइन तक जो भी आपकी चॉइस है उसे आप डाल के जो मैसेज चाहें उसे आप प्रिंट करा सकते हैं। इसके बाहर अगर आपको चाहें डालेंगे तो क्या मैसेज आ जाएगा, चॉइस इज नॉट वैलिड, ठीक है। ये आपका एक काफ़ी बड़ा प्रोग्राम था, लेकिन इसमें लिस्ट के सब कुछ इसमें कवर करने की कोशिश की गई है। इसे आप अच्छे से समझेंगे तो लिस्ट में ये अच्छे एग्जाम्पल था लिस्ट का, तो आपकी काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। नेक्स्ट प्रोग्राम यहाँ पे दिया गया है, a program to calculate average marks of an student where N is entered by user, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि आपको एवरेज मार्क्स निकालने हैं एन स्टूडेंट के और N the enter enter by user, तो जो हम एन क्या है वो हम यूजर से इंटर करा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए इस प्रोग्राम को और देख लेते हैं, हम्म, छोटा सा ही है, इसको कर लेते हैं, फिर इसको वीडियो को फिनिश करते हैं, फिर आ, बाकी का हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। चलिए क्रिएट अ एम्प्टी लिस्ट, हमें यहाँ करना क्या है, खाली लिस्ट को क्रिएट करा रहे हैं हम। लिस्ट वन नाम की जिसमें कोई एलिमेंट नहीं है, हमने खाली लिस्ट हमने क्रिएट कर ली। फिर प्रिंट करा रहे हैं क्या, how many student marks you want to enter, कितने स्टूडेंट के मार्क्स आप इंटर कराना चाहते हैं उसे प्रिंट करा ले रहे हैं। मान लीजिए एन स्टूडेंट के हमें यहाँ पे कराने, कराने हैं, क्योंकि हमारा क्वेश्चन यही था कि एन स्टूडेंट को लेंगे, तो N equal to int type का हमने डेटा टाइप इंट लिया है और इनपुट कराया, इनपुट फंक्शन लगाया फॉर I in range zero या एन, ठीक है। आई की जो रेंज फॉर लूप लगा रहे हैं, आई के रेंज जो है जीरो से स्टार्ट हो गए एन तक जाए, प्रिंट करा रहे हैं। Enter marks of student, student के नंबर हम इंटर करा रहे हैं। आई प्लस वन, हर बार क्या होगी, आई में वन इंक्रीमेंट हो जाएगा, ठीक है। जैसे लूप चलेगा आपका, लूप स्टार्ट होगा तो हर बार वो आई में वन को इंक्रीमेंट करता जाएगा, ठीक है। और फिर marks equal to int, int नाम का जो आपका इंटीजर टाइप के मार्क्स होंगे और ये इनपुट करा लेंगे, ठीक है। फिर क्या करेंगे, append marks in the list, list में मार्क्स अपेंड कराएंगे, ठीक है। List one dot append, bracket में मार्क्स लिख लेंगे, अपेंड करा रहे हैं क्योंकि। फिर initialize total, total initialize total starting से जीरो है, total equal to zero, starting में टोटल की वैल्यू क्या है रहेगी, जीरो रहेगी, ठीक है, कोई मार्क्स नहीं है। जब यूजर इंटर कराएगा तो मार्क्स आएंगे, स्टार्टिंग में तो जीरो ही है। For marks in list one, list one for loop लगाया मार्क्स के लिए, add marks to total, total equal to total marks add करें, total equal to total plus marks. Total पहले क्या था, जीरो था, एक बार लूप चला, एक इंक्रीमेंट हुआ, ठीक है। तो मार्क्स में मार्क्स प्लस होता गया टोटल में, फिर एवरेज निकाल रहे हैं, तो जब टोटल मार्क्स आपके मिल गए तो एवरेज किसका निकालेंगे, टोटल का ही निकालेंगे, तो हम एवरेज लगाएंगे function, average equal to total divide by N, जो भी एन नंबर आपके होंगे वो आपको टोटल से डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका प्रोग्राम था, और डिवाइड होने के बाद फिर क्या प्रिंट होगा, average marks of N student is average, सबका एन स्टूडेंट का के मार्क्स का एवरेज आपको प्रिंट हो जाएगा, ठीक है।
ये आपका उसका आउटपुट दिया गया है। समझ लीजिए सबसे पहले क्या करेंगे, how many student marks you want to enter, कितने स्टूडेंट के मार्क्स आप इंटर कराना चाहते हैं। इन्होंने फाइव दिया है, आप कितने भी ले सकते हैं इस प्रोग्राम में, आप जितने चाहें आपकी मर्जी है, यूजर डिफाइंड यूजर कर सकता है इंटर। इंटर मार्क्स, फर्स्ट स्टूडेंट के मार्क्स हम फोर्टी फाइव ले लिए, ठीक है। Enter marks of student, student के जो पहले स्टूडेंट के फोर्टी फाइव, फिर marks enter of student second marks लिए हमने थर्टी एट्टी नाइन, फिर थर्ड के लिए हमने सेवेंटी नाइन, फिर फोर्थ मार्क्स दिए हमने सेवेंटी सिक्स और फिफ्थ में फिफ्टी फाइव ले लिया, ठीक है। इन सब का हमें एवरेज चाहिए है। Average marks of five student, पांच बच्चों के एवरेज मार्क्स हम ले रहे हैं इज. अब इनके सारे टोटल, टोटल होने के बाद जब निकलेगा तो क्या आएगा आपका, हाँ, एवरेज क्या आएगा, सिक्सटी एट पॉइंट एट, ठीक है। ये एवरेज आपका आ गया फाइव स्टूडेंट के मार्क्स का, ठीक है। ये एवरेज आपका आ गया। I hope ये आपको समझ में आया होगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट प्रोग्राम और दिया है, write a program check if the number present in the list या नॉट। अब आपको ऐसा प्रोग्राम ये चेक करना है, ये वाला जो आपका प्रोग्राम है फोर्थ नंबर का, इसे आपको चेक करवा रहे हैं कि वो लिस्ट में है या नहीं है, ठीक है। तो इसको चलो हम बाद में करेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। आ, इसको यहीं तक रखते हैं इस वीडियो को। Thank you all of you, thank you for watching. बाकी का आगे का आप नेक्स्ट वीडियो में देखिएगा।